हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम बात करेंगे आरटीआई के बारे में, यानी कि आरटीआई एक्ट जो आया था 2005 के बारे में, उस पर पूरा डिटेल में डिस्कशन होगी। यहाँ पे Rahul Sir आपको इसके बारे में पढ़ाएंगे, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को हम प्रोवाइड कर देते हैं। यहाँ पे कश्मीर यूनिवर्सिटी के द्वारा एक नोटिफिकेशन जो है जूनियर Assistant की वो आउट करी गई थी, जिसमें एक टॉपिक आप लोग देख सकते हैं डोमेन नॉलेज का यहाँ पे लिखा है आरटीआई एक्ट। इसको आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। लेकिन इसके अलावा कुछ ऐसे टॉपिक्स भी हैं जिनके बारे में बहुत सारे बच्चों को डाउट आ रहा है कि लीव रूल्स क्या होते हैं, जे एंड के सर्विस कंडक्ट रूल क्या होते हैं। तो आपको बता दें ये पूरा डिटेल में आप लोगों को पढ़ा दिया जाएगा, जो हम लोगों ने TRIPLE S app पे कोर्स लॉन्च करा है जूनियर Assistant Kashmir University का। ये स्पेसिफिक टॉपिक्स आपके वहाँ पे अपलोड होंगे, आप लोग वहाँ से इसको पढ़ सकते हैं। बहुत जल्द आपको वहाँ पे लेक्चर्स मिलना इसके शुरू हो जाएंगे। और इसी के साथ साथ आपको जो 10 पूरे के पूरे कंप्लीट मॉक टेस्ट होंगे वो प्रोवाइड कर दिए जाएंगे इस एग्जाम के, ताकि आप अपने आप की तैयारी को प्रॉपर एनालाइज कर सकें। तो जो कोई भी आपके फ्रेंड ने अगर इस एग्जाम के लिए अप्लाई करा है, आप उसके साथ ये शेयर कर सकते हैं। और कोशिश हमारी रहेगी कि सारा का सारा जो कंटेंट है ये आपका 15 अगस्त से पहले पहले अपलोड हो जाए, और उसके बाद आप लोग इसके हर वीकली टेस्ट जो हम लोगों ने शुरू करे हैं उसी में इसको आप अपेयर कर सकते हैं। तो चलिए अभी के लिए सिर्फ इतना ही। अब आप जो आवाज़ सुनेंगे वो होगी Rahul Sir की। ऑल the very best, आराम से पढ़ें। अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। आज के अब मेरी तरफ से अलविदा, बाकी Rahul Sir अब आपको लेक्चर पढ़ाएंगे।
Hello friends, welcome to Triple S. आज हम शुरुआत कर रहे हैं अपने एक न्यू लेक्चर की, जिसका नाम है राइट टू Information Act 2005, या जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आरटीआई एक्ट 2005 भी बोलते हैं। तो इस लेक्चर में आपको इस आरटीआई एक्ट के बारे में पूरी कंप्लीट नॉलेज दी जाएगी। इन डेप्थ एनालिसिस होगा कि इस एक्ट में है क्या, उसकी सेक्शंस में क्या क्या बताया गया है। और साथ में आपको बता दूं मैं कि इसके बाद जो नेक्स्ट लेक्चर आएगा उसमें हम एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। तो इससे क्या होगा, आपको जो पूरी इंफॉर्मेशन है रिलेटेड टू this आपको सारी क्लियर हो जाएगी। ओके, तो चलो शुरुआत करते हैं अपने लेक्चर की। तो ये लेक्चर मेरा द्वारा प्रेजेंट किया जा रहा है और मेरा नाम है राहुल शर्मा। तो आरटीआई एक्ट पता होने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि राइट टू इंफॉर्मेशन होता क्या है। राइट का मतलब होता है अधिकार और इंफॉर्मेशन का मतलब होता है सूचना। तो आपके पास सूचना का अधिकार है, ओके, या सूचना का अधिकार जब आपको मिल जाता है उससे आप क्या कर सकते हो, इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हो किसी भी टाइप की फ्रॉम गवर्नमेंट अथॉरिटीज। ओके, तो ये जो एक्ट है ये क्या है, पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा ये पास किया गया था। ओके, तो ये कोई कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट नहीं है या कॉन्स्टिट्यूशनल राइट नहीं है। ये जो राइट हमें मिला है ये थ्रू पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में जो बिल पेश किया गया था उसके बाद जब वो एक्ट बना उसके थ्रू हमें ये मिला हुआ है। ओके, और इस एक्ट में क्या है, हमें रूल्स और प्रोसीजर बताए गए हैं कि किस तरह से एक सिटीजन है वो राइट टू इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकता है। ठीक है, ये हमें बताया गया इस पूरे एक्ट में। तो ये नटशेल में हो गया, इसके बारे में अब आगे डिस्कस करते हैं।
और उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि जो राइट टू Information Act है 2005, उससे पहले कोई एक्ट नहीं था। उससे पहले भी हमारे पास एक एक्ट था जिसको हम बोलते थे फ्रीडम ऑफ Information Act 2002, और इसके बाद इसको रिप्लेस किया गया, फ्रीडम ऑफ Information Act 2002 को ही रिप्लेस किया गया था बाय आरटीआई एक्ट 2005 के द्वारा। ओके, तो अब हम पढ़ते हैं कि आरटीआई बिल कब पेश हुआ था। तो यहाँ देखो आप कि आरटीआई बिल जो था ये पास किया गया था पार्लियामेंट ऑफ इंडिया के द्वारा कब, 15 जून 2005। तो 2005 15 जून तब इसको पास किया गया था, लेकिन ये इफेक्ट में कब आया, कब इसको लागू किया गया, तो फोर्स जो क्या बोलता है केम इनटू फोर्स जो है विद इफेक्ट, ये कब हुआ था, ट्वेल्थ अक्टूबर 2005। तो 12 अक्टूबर 2005 को ये लागू हो गया था। या आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद आप इंफॉर्मेशन सीक कर सकते थे। ओके, अब इसके जो ये जो एक्ट है इसके कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं, कुछ मोटिव्स हैं, उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो ऑब्जेक्टिव है वो बताता है कि ये क्या करता है, ये एम्पावर करता है किसको, सिटीजन्स को। तो सिटीजन्स के पास एक नया एक और राइट आ गया जिसमें क्या वो इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं या सीक कर सकते हैं फ्रॉम गवर्नमेंट अथॉरिटीज या पब्लिक अथॉरिटीज। तो ये भी एक टाइप का एम्पावरमेंट हो जाती है किसकी, सिटीजन्स की। दूसरा, ये प्रमोट करता है क्या, ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी किस तरह की, जो पब्लिक अथॉरिटीज हैं वो भी अपना जो मैंडेट है उसको अच्छे से बना के रखेंगे कि कोई गलत ना कर दे, क्योंकि अगर किसी ने इन्फॉर्मेशन सीक करके कोर्ट में पेश कर दी तो उससे उनके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, तो ये एक ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी दोनों को मेंटेन करता है या प्रमोट करता है। तीसरा, ये हेल्प करता है टू कंटेन करप्शन। कंटेन का मतलब होता है रोकना, तो करप्शन को रोकने में भी ये हेल्प करता है। ओके, वो सेम ही प्रोसेस है जैसे मैंने आपको बताया ऊपर, जैसे वो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी बनाता है, उसी की वजह से ये करप्शन को भी रोक पाता है। और तीसरा, इससे क्या होता है, enhance people's participation in democratic process. तो डेमोक्रेटिक प्रोसेस में भी ये पीपल, लोगों की जो पार्टिसिपेशन है उसको प्रमोट करता है या उसको एनहेंस करता है कि लोग आगे आके अपना जो राइट है उसको एक्सेस कर सकें। ओके, तो ये सारा कुछ था इसके ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि इसमें जो इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या क्या हैं। वैसे मैं बता दूं, आगे हम सेक्शंस को भी डिस्कस करेंगे। ओके, ये जो पूरा एक्ट है उसको भी हम अच्छे से पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे मैं कुछ आपके जो इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो आपको पता होने ही चाहिए वो मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये जो आरटीआई एक्ट है उसके अंदर कोई भी सिटीजन, ठीक है, कोई भी सिटीजन, लेकिन सिटीजन कहाँ का होना चाहिए, इंडिया का। तो कोई भी इंडियन सिटीजन जो है वो इंफॉर्मेशन के लिए रिक्वेस्ट कर सकता है फ्रॉम पब्लिक अथॉरिटी। ओके, यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है किससे आप एक्सेस कर सकते हो इंफॉर्मेशन, फ्रॉम पब्लिक अथॉरिटी। और पब्लिक अथॉरिटी कौन सी होती है, ये कोई भी अगर बॉडी ऑफ गवर्नमेंट है, कोई भी गवर्नमेंट के साथ या तो वो एसोसिएटेड है या वो खुद ही गवर्नमेंट का पार्ट है। ओके, उससे आप इंफॉर्मेशन सीक कर सकते हो या उसके बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो ले सकते हो, या उसके बाद जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो आपको देना उसका फर्ज बनता है अंडर आरटीआई।
और ये जो इन्फॉर्मेशन है ये अंडर कितने दिन के विद इन आपको प्रोवाइड की जाएगी, तो विद इन थर्टी डेज। तो तीस दिन के अंदर अंदर ही जब आपने आरटीआई फाइल करोगे उसके तीस दिन के अंदर अंदर आपको ये इन्फॉर्मेशन जो पब्लिक अथॉरिटी है उसको प्रोवाइड करना उसका फर्ज बनता है। ओके, लेकिन अगर कोई ऐसा केस हो जाता है, इन केस ऑफ इन्वॉल्विंग ऐसा कोई मैटर बन जाता है जिसमें क्या पिटिशनर की लाइफ या लिबर्टी पे थ्रेट आ जा रहा है या उसको ये इन्फॉर्मेशन चाहिए ही चाहिए किसी इमरजेंसी कंडीशन में, तो उस केस में ये जो इन्फॉर्मेशन है वो प्रोवाइड की जाएगी विद इन 48 आवर्स। ठीक है, तो 48 घंटे घंटों के अंदर अंदर ही वो इन्फॉर्मेशन उसको प्रोवाइड की जाएगी। उसको 30 दिन नहीं लगेंगे, उसको 48 घंटों के अंदर ही ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी जाएगी। ओके, तो ये एक इंपॉर्टेंट फीचर था आरटीआई एक्ट का। बाकी इसमें और भी फीचर हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि किसी भी पब्लिक अथॉरिटी से आप वो क्या बोलते हो इन्फॉर्मेशन सीख कर सकते हो, ओके, या इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। इसमें कुछ एग्जाम्पशंस भी हैं। अब वो एग्जाम्पशंस क्यों हैं और कौन कौन सी हैं वो भी हम पता लगा लेते हैं। तो यहाँ पे जो एग्जाम्पशंस दी गई हैं किसको, सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसीज या सिक्योरिटी एजेंसीज को, इनको क्या किया है, एग्जाम्प्ट किया गया है आरटीआई के एक्ट से। क्यों किया गया है, क्योंकि देखो अगर मुझे ये बताओ आपको कोई सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाती है जिससे क्या हो रहा है, देश को थ्रेट हो रहा है या किसी और कंट्री ने आपसे इंफॉर्मेशन निकलवा के आरटीआई के थ्रू और वो अपने लिए उन्होंने यूज कर ली, तो उससे क्या हो जाएगा, देश को नुकसान होगा। ठीक है, तो कंट्री के लिए एक प्रॉब्लम ना बन जाए, इसलिए उन्होंने क्या किया, जो सिक्योरिटी एजेंसीज है या सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसीज है उनको इस जो आरटीआई एक्ट है उससे दूर रखा हुआ है, उससे एग्जाम्प्ट किया हुआ है। ठीक है, और आपको जो एक और चीज़ आपको जो पता होनी चाहिए वो क्या है कि यहाँ पे क्या होगा, एक चीफ इंफॉर्मेशन, इस एक्ट ने बोला कि जो एक्ट के अकॉर्डिंग एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होगा, ठीक है, एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर अपॉइंट किया जाएगा और उसके साथ साथ दस सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर भी होंगे। ओके, एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर और दस सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर होंगे, जिनसे क्या बनेगा, एक सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन बनाई जाएगी और जो क्या करेगी, पूरा आरटीआई का प्रोसेस देखेगी, कहाँ पे स्टेट वाइज सेंटर वाइज जहाँ पे भी जो इन्फॉर्मेशन है वो उनको देगी। ठीक है, वो बाकी जो पब्लिक अथॉरिटीज़ है उनको बोलेगी कि आप अपने वहाँ पे इंफॉर्मेशन ऑफिसर रखो जिससे वो अगर कोई आपसे इंफॉर्मेशन मांगता है तो आप वो दे सको। तो सारा कुछ कौन देखेगा, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, जिसको हेड किया जाएगा चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर के थ्रू और उनके साथ साथ उनकी हेल्प करने के लिए दस सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर भी होंगे। ओके, अब नेक्स्ट क्या है कि यहाँ पे ये एक्ट ख़त्म नहीं हुआ, आगे हम जो सेक्शन है वो डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि 2019 में हमने इसी एक्ट में कुछ अमेंडमेंट्स की। ओके, अमेंडमेंट का मतलब होता है कुछ चेंजेस लाए। अब वो चेंजेस क्या क्या थे वो डिस्कस करते हैं।
तो सबसे पहला जो चेंज है वो ये है कि जो आरटीआई एक्ट 2005 था, ये क्या करता था, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है ना, उसका एक टेन्योर डिसाइड करता था, ठीक है। वो बताता था कि आपका जो, चाहे वो स्टेट का है या वो, अ, क्या बोलते हैं सेंटर का है, तो उसका कोई भी जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उसका एक टेन्योर होता था कि वो पाँच साल या अप टू 65 ईयर की जो एज है उसमें से जो भी पहले होगा तब तक वो काम कर सकता है। लेकिन जो ये अमेंडमेंट हुई आरटीआई अमेंडमेंट एक्ट 2019, उसमें क्या हुआ, गवर्नमेंट के अंडर आ गया। अब ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर है, ये कंट्रोल में है कि वो जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उसका टाइम पीरियड क्या रहेगा, क्या वो पाँच साल रहेगा, छः साल रहेगा, तीन साल रहेगा, या मतलब कि जो भी है वो किसके अंडर आ गया, किसके कंट्रोल में आ गया, सेंट्रल गवर्नमेंट के कंट्रोल में। ओके, चाहे वो स्टेट का हो चाहे वो सेंटर का हो, दोनों का जो अपॉइंटमेंट होगा या जो उसका टेन्योर होगा वो डिसाइड किया जाएगा बाय सेंट्रल गवर्नमेंट। दूसरा इन्होंने क्या किया, जो पे स्केल था या जो सैलरी थी उसको भी उन्होंने रिड्यूस कर दिया या उसको चेंजेस लाए उसमें। उन्होंने बोला पहले क्या होता था, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर था, ओके, जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर थे उनकी जो सैलरी होती थी वो इक्विवेलेंट होती थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के। ओके, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की जो सैलरी होती थी वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इक्विवेलेंट होती थी। और जो बाकी इंफॉर्मेशन कमिश्नर थे, जो हमने बोला था दस इंफॉर्मेशन कमिश्नर, उनकी इक्विवेलेंट होती थी जो इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं, जो सिंपल इलेक्शन कमिश्नर्स होते थे, ठीक है। तो इस तरह का पहले जो सैलरी का वो उन्होंने डिवीजन किया होता कि इस तरह के बराबर का होगा। लेकिन अब क्या हुआ, ये जो एक्ट के जो अमेंडमेंट के बाद ये जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर की जो सैलरी थी उसको ये फिर से किसके कंट्रोल में आ गई, गवर्नमेंट के कंट्रोल में आ गई। तो गवर्नमेंट जितना चाहे इतना वो, अ, उसको अगर पे करना चाहे तो कर सकती है, या जितनी उसकी सैलरी रखना चाहती है वो रख सकती है। आमतौर पे उन्होंने क्या किया, इसको कम कर दिया। जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर था उसकी सैलरी इक्विवेलेंट कर दी किसके, जो नॉर्मल इलेक्शन कमिश्नर्स थे, ओके। और जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स थे उनकी उससे भी कम रैंक पे जो भी सेक्रेटरी होगा, उस टॉप लेवल पे इलेक्शन कमिश्नर में जो भी सेक्रेटरी लेवल पे जो पोस्ट होगी उसके बराबर उन्होंने कर दी, ओके। तो ये किसके कंट्रोल में आ गए, दोबारा गवर्नमेंट के कंट्रोल में आ गए, ओके। तो यहाँ तक हमने अपना जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट था पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे जो ये जो आरटीआई एक्ट है, एक्ट में क्या क्या बताया गया है, एक्ट की कौन कौन सी सेक्शंस है, उसमें कितने चैप्टर्स हैं, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ऑल राइट, तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको जो ये कंटेंट के पेज में आपको दिख रहा है चैप्टर वन, ओके। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स हैं, आपको मैं बता दूं टोटल थर्टी वन सेक्शंस है, ओके, थर्टी वन सेक्शंस हैं। और यहाँ पे जो क्या बोलते हैं चैप्टर्स हैं वो टोटल छह चैप्टर्स हैं, ठीक है। टोटल सिक्स चैप्टर्स होंगे और दो शेड्यूल्स होंगे। उसके बारे में हम पहले एक एक करके आपको मैं बता लेता हूँ। तो राइट टू Information Act में सबसे पहले जो आपको चैप्टर वन आएगा उसमें क्या आएगा, राइट टू Information Act के बारे में थोड़ा सा बताया। उसमें जो सेक्शन वन है वो करेगी शॉर्ट टाइटल, जो टाइटल्स हैं क्या क्या उसके बारे में बताया जाएगा वो इसमें डिस्कस किया जाएगा। फिर दूसरे नंबर पे आएगा definitions, information, public authority, record, उनकी जो डेफिनेशंस है उसके बारे में बताया गया।
थर्ड जो है, जो चैप्टर सेकंड है, इसमें right to information and obligations of public authority, जो पब्लिक अथॉरिटी की ऑब्लिगेशंस हैं वो क्या क्या हैं वो बताया गया। राइट टू इन्फॉर्मेशन सेक्शन जो सेक्शन थ्री है उसमें बताया गया। सेक्शन फोर में ऑब्लिगेशन पब्लिक अथॉरिटी की, फिफ्थ में designation of public information officer. इस तरह से आपको ये सारे जो है ना, ये आपको जो सेक्शंस हैं ये आपको आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। ओके, ऐसा नहीं है कि ये सारी इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं आगे जाके आगे डिस्कस करने वाला हूँ। ओके, तो ये आपको बस मैंने एक नटशेल में आपको दे दिया। आप जो TRIPLE S का जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ से आप इसको, इसकी जो पीडीएफ होगी वो एक्सेस कर सकते हो। आप आराम से इसको पूरे जो एक्ट है उसको पढ़ भी सकते हो, नहीं तो इसके साथ साथ आपको जो इसका बेयर एक्ट है वो भी उसमें प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो वो भी आप साथ में पढ़ सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे ये ट्वेल्थ सेक्शन में आपको क्या बता रहा है, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर के बारे में, और उसके बाद ही जो चैप्टर फोर है उसमें स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन के बारे में आपको बताया गया है। फिर चैप्टर फाइव में आपको power and functions of information commissioners और अपील्स और पेनल्टीज क्या क्या हैं वो आपको बताया गया है। और साथ में फिर उसके बाद जो चैप्टर सिक्स है उसमें कुछ मिसलिनियस टॉपिक्स हैं या मिसलिनियस पॉइंट्स हैं वो उसमें ऐड किए गए हैं। और यहाँ पे आप लास्ट में देख सकते हो इसके दो ही शेड्यूल हैं, फर्स्ट और सेकंड, और इसमें से भी जो इंपॉर्टेंट है वो सेकंड शेड्यूल है। ओके, फर्स्ट वाला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो चलो अब हम पढ़ते हैं एक्ट के बारे में। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, मैं सब नहीं पढ़ाऊंगा, लेकिन जो कुछ इंपॉर्टेंट होंगे वो आपको मैं बता देता हूँ। तो जो सेक्शन वन है हमारी, ये हमें बताती है किसके बारे में कि राइट टू Information Act है क्या, उसके बारे में थोड़ा बताती है। और ये बताया गया है यहाँ पे जो यहाँ पे लिखा है ना, extend to whole of India except state of Jammu and Kashmir, ये पहले वाले एक्ट में था, लेकिन जब 2019 का अमेंडमेंट हुआ उसके बाद क्या हो गया, ये इंक्लूड हो गई है। ओके, अब ये एक्सेप्ट नहीं रहा, ठीक है, इंडिया के साथ साथ ये पूरे जम्मू एंड कश्मीर में भी लागू हो जाती है। ओके, जो सेकंड सेक्शन है ये बोलती है डेफिनेशंस के बारे में बताती है हमें, डेफिनेशन किस तरह की। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले जो सेक्शन टू सब सेक्शन एफ है, ये हमें प्रोवाइड करती है डेफिनेशन इंफॉर्मेशन के बारे में कि इंफॉर्मेशन हम किसको बोलते हैं। तो अब यहाँ पे किया गया है any material in any form, ठीक है, किसी भी फॉर्म में, such as records, documents, memos, emails, opinions या उस तरह की कोई भी रिलेटेड चीज़ें, and information relating to any private body accessed by public authority. कोई भी प्राइवेट बॉडी की अगर इंफॉर्मेशन जो पब्लिक अथॉरिटी के पास है या कोई भी रिकॉर्ड्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, मेमोज हैं, उसके रिलेटेड जो भी चीज़ होगी वो एक इंफॉर्मेशन कंसीडर की जाएगी। ओके, उसको हम एक इंफॉर्मेशन बोलेंगे और वो इंफॉर्मेशन एक्सेस की जा सकती है सिटीजन्स के द्वारा। ठीक है, ये हो गया। दूसरा इन्होंने बताया कि पब्लिक अथॉरिटी है क्या, हमने पहले भी डिस्कस किया है, लेकिन पब्लिक अथॉरिटी इनका मतलब क्या है, ऐसी अथॉरिटी, एनी अथॉरिटी, बॉडी या इंस्टीट्यूशन और self government of self government establish, या वो गवर्नमेंट के साथ एस्टेब्लिश हुई है या गवर्नमेंट के साथ रिलेटेड है किसी भी तरीके से, उसको हम बोलेंगे पब्लिक अथॉरिटी। और साथ साथ में आपको ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं कि अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया उस बॉडी को बनाया गया है, या लॉ के द्वारा, पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया है, या कोई भी आपको यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, उसके द्वारा आप किसी भी चीज़ को आप पब्लिक अथॉरिटी बोल सकते हो। लेकिन उसमें जो मेन प्रोविजन है वो क्या है, वो गवर्नमेंट के साथ एसोसिएटेड होनी चाहिए, ठीक है। गवर्नमेंट का या तो पार्ट होनी चाहिए या उसके साथ एसोसिएटेड होनी चाहिए। जो सेक्शन टू सबसेक्शन आई बोलता है, इसमें क्या बताया जाता है, डेफिनेशन किसके बारे में, रिकॉर्ड्स के बारे में, कि रिकॉर्ड किसको बोलेंगे। ओके, किसको रिकॉर्ड बोलेंगे। अब रिकॉर्ड में क्या आता है, हमारे डॉक्यूमेंट आते हैं, मैन्युस्क्रिप्ट आती है, फाइल आती है, या माइक्रोफिल्म, माइक्रोफिल्म, इस तरह की जो भी चीज़ें होती है वो इंपॉर्टेंट, वो इसमें आती हैं। जो reproduction of image and images in such microfilms and या इस तरह की कोई भी इंफॉर्मेशन जो हमें कंप्यूटर के द्वारा भी प्रोवाइड की जाती है, कंप्यूटर में भी एक्सेस कर सकते हैं, वो सारा जो होगा ये पार्ट किसका होगा, रिकॉर्ड का होगा। ओके, जो सेक्शन टू सबसेक्शन जे है उसमें हमें बताया गया है राइट टू इंफॉर्मेशन के बारे में कि राइट टू इंफॉर्मेशन में क्या क्या आता है। ओके, इसमें क्या आता है, inspection of work, document and records, उसके बारे में आप कोई भी डॉक्यूमेंट को आप एक्सेस कर सकते हो, रिकॉर्ड्स को आप एक्सेस कर सकते हो, आपको इन्फॉर्मेशन इसकी हो सकती है, ठीक है। Taking notes, extracts, certified copies of documents and records, जो डॉक्यूमेंट्स और रिकॉर्ड्स हैं उनकी जो सर्टिफाइड कॉपीज हैं वो भी आप एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। Taking certified samples of material, आप मटेरियल्स के भी सैंपल्स को आप एक्सेस कर सकते हो, ओके, उसकी भी इंफॉर्मेशन आप ले सकते हो। या कोई भी टाइप की कोई डिस्क के फॉर्म में आपके पास इंफॉर्मेशन है, फ्लॉपीज के फॉर्म में, टेप्स, वीडियो कैसेट, किसी भी फॉर्म में अगर आप इंफॉर्मेशन आप किसी पब्लिक अथॉरिटी के पास है तो वो आप एक्सेस कर सकते हो under right to information. Okay, I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। I know ये थोड़ा एक लंबा एक्ट है, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप ये पूरी कंप्लीट वीडियो देखो, ताकि इससे क्या होगा, आपको पूरी इंफॉर्मेशन आपको लास्ट तक आपको पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। आप एक्ट भी पढ़ चुके होंगे, उसके बेसिक प्रोविजंस भी पढ़ चुके होंगे, ऑब्जेक्टिव्स भी आपको पता होंगे, और इससे क्या होगा, आपका जो टॉपिक होगा ये पूरा एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो आप प्लीज़ बेयर करना मेरे साथ, क्योंकि I know ये लंबा है, लेकिन थोड़ा लेक्चर लंबा होगा, लेकिन आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। ओके, अब जो सेक्शन टू सब सेक्शन एन है उसमें बताया गया कि थर्ड पार्टी हम किसको बोलेंगे। ओके, देखो फर्स्ट पार्टी क्या होती है, जैसे मैंने अगर कहीं पे आरटीआई लगानी है, ठीक है, मैंने आरटीआई लगाई तो जो मैं होऊंगा, मैं क्या होऊंगा, फर्स्ट पार्टी होऊंगा। सेकंड पार्टी कौन होगा, जो पब्लिक अथॉरिटी होगी या पब्लिक अथॉरिटी जो मुझे इन्फॉर्मेशन देगी वो होगी सेकंड अथॉरिटी। और थर्ड पार्टी कौन सी होगी, जो क्या है, अगर किसी और तरीके से मैं किसी और की इंफॉर्मेशन एक्सेस करना चाहता हूँ, ठीक है, या कोई भी तीसरा बंदा जिसकी इंफॉर्मेशन मुझे चाहिए या किसी तरीके से मैं एक्सेस करना चाहता हूँ, उसको बोलेंगे हम थर्ड पार्टी। ओके, तो यहाँ पे भी आपको बताया गया, it means a person other than citizens making a request for information and and includes a public authority. तो वो क्या कर रहा है, कोई भी तीसरा बंदा अदर देन सिटीजन अगर वो एक्सेस करना चाहता है information through public authority under RTI act, उसको हम बोलेंगे थर्ड पार्टी। ओके, तो वो हो जाएगा थर्ड पार्टी।
नेक्स्ट हम पढ़ेंगे चैप्टर टू में कि राइट टू इन्फॉर्मेशन और उसकी ऑब्लिगेशंस क्या है पब्लिक अथॉरिटी पे, ठीक है, क्या क्या वो कर सकते हैं। इसमें क्या है, सेक्शन थ्री में डिस्कस किया गया है कि every citizen shall have right to information. तो ये इसमें तो सिंपल इन्होंने ये बताया कि आरटीआई जो है उसका एक्सेस सबके पास होना चाहिए, सिटीजन्स के पास। ओके, फोर्थ में क्या ऑब्लिगेशन किसके, of public authorities. Public authorities पे क्या क्या ऑब्लिगेशंस है, इनका क्या काम है। इसमें क्या है, इसमें सेक्शन फोर में बोला जा रहा है कि ये मेंटेन करेंगे किसी भी of maintain all its record records duly catalogue और इंडेक्स्ड। कोई भी रिकॉर्ड जो है इनके पास, वो ये चाहे कंप्यूटराइज फॉर्म में चाहे किसी और फॉर्म में, ये इनके पास होना ही चाहिए। ओके, ऐसा नहीं है कि आप बोलोगे कि मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन है नहीं है। अगर आपके थ्रू यहाँ पे कोई काम हुआ है तो उसकी इन्फॉर्मेशन आपके पास रहनी चाहिए, क्योंकि सिटीजन्स एक्सेस कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन। ओके, तो ये ड्यूटी बनती है किसकी, पब्लिक अथॉरिटी की। ये ऑब्लिगेशंस हैं कुछ पब्लिक अथॉरिटीज़ के लिए। और साथ में उन्होंने ये बोला था, जैसे ये एक्ट लागू हुआ था उन्होंने बोला था 120 डेज के अंडर अंडर आपको ये सारा काम करना है। ओके, तो ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसमें जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे डेजिग्नेशन है पब्लिक अथॉरिटी की, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। उन्होंने बोला कि जैसे एक्ट पास होता है तो उसके 100 दिन के अंदर अंदर आपको क्या करना है, चीफ इन्फॉर्मेशन ऑफिसर भी बनाना, बिठाना है, ठीक है। आपके पास क्या होना चाहिए, ऑफिसर्स होने चाहिए, कैसा, सेंट्रल पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर होना चाहिए, स्टेट पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर होना चाहिए, किसी सारे एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स में। ओके, और उसके साथ साथ उन्होंने बोला अगर आपको असिस्टेंट चाहिए तो वो भी आप रख सकते हो, central assistant public information officer या state assistant public information officer. तो यहाँ पे बस डेजिग्नेशन बताई गई कि किस तरह के कहाँ कहाँ पे आप वो जो ये पोस्ट है उसको आप फिल कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट जो सेक्शन सिक्स है ये बताता है रिक्वेस्ट फॉर ऑब्टेनिंग इंफॉर्मेशन, किस तरह की जो इन्फॉर्मेशन है उसकी आप रिक्वेस्ट कर सकते हो या कैसे कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि deals with obtaining information by a person who makes a request in, किस तरह से रिक्वेस्ट की जाएगी, in written through electronic means, English या हिंदी किसी भी लैंग्वेज में या किसी भी official language in that area. तो उस तरह से कोई भी होगा टू द सीपीआईओ, जिसको बोलते हैं सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर या स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, उसको क्या जो पब्लिक अथॉरिटी का कंसर्न पब्लिक अथॉरिटी का जो ये ऑफिसर होगा उससे आप इंफॉर्मेशन ले सकते हो किस मीडियम के थ्रू, इस तरह से कोई भी इनमें से जो भी आ, तरीका होगा उससे आप इंफॉर्मेशन इनसे सीख कर सकते हो। ये सेक्शन सिक्स में बताया। सेवन में क्या है, डिस्पोजल ऑफ रिक्वेस्ट, कि जो जो आरटीआई अगर किसी ने लगाई है तो जो पब्लिक अथॉरिटी है उसका काम बनता है कि विद इन थर्टी डेज उसको डिस्पोज कर दो, मतलब कि उसका जो इन्फॉर्मेशन है, जो इन्फॉर्मेशन चाहिए सिटीजन को वो उसको प्रोवाइड की जाए और उसके बाद वो विद इन थर्टी डेज उसको काम खत्म कर दो। ओके, ये सेक्शन सेवन में बताया गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता जाता हूँ साथ साथ में।
यहाँ पे क्या exemption from disclosure of information. अब यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि देखो सेक्शन 8 में क्या बताया, एग्जेम्पशंस के बारे में बताया। ओके, किसका? डिस्क्लोजर ऑफ इंफॉर्मेशन, कौन सी जो इंफॉर्मेशन है उसको आप डिस्क्लोज नहीं कर सकते हो, या कौन कौन सी अथॉरिटीज है जिनको एग्जेम्प्ट किया गया। पीछे भी हमने डिस्कस की, की थी, यहाँ पे भी हम बता सकते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है there shall be no obligation to give any citizen information, किस तरह की, affecting sovereignty and integrity of India. कोई भी इंफॉर्मेशन जो इंडिया की सॉवरेनिटी और इंटीग्रिटी को अफेक्ट करे वो इंफॉर्मेशन आप नहीं दोगे। कोई भी सिक्योरिटी, स्ट्रेटजी, साइंटिफिक या इकोनॉमिक इंटरेस्ट स्टेट के या इंडिया के जो भी होंगे और रिलेशंस विद फॉरेन स्टेट, उसको अगर कोई भी चीज़ अफेक्ट करती है वो आप इंफॉर्मेशन नहीं दोगे। उसी, इसी तरह से आगे और भी हैं, वो आप पढ़ सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जो आपको पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी उसको आप पढ़ सकते हो, क्योंकि एक एक बात को अगर मैं डिस्क्राइब करूंगा तो वो ये लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो ये मैंने प्रोवाइड किया गया आपको, जो बेसिक टर्म्स हैं वो मैं आपको बताया जा रहा हूँ। ओके, तो ये था सारा किसके बारे में, जो आप एग्जाम्प्ट कर, जो एग्जाम्पशन इसमें दी गई हैं। ओके, जिसमें मैंने आपको बताया था कुछ सेंट्रल एजेंसीज और सिक्योरिटी एजेंसीज भी इसमें आती हैं। नेक्स्ट 9 में क्या है, ground for rejection to access in certain cases. तो यहाँ पे वही है कि कुछ ग्राउंड्स होंगे जिसपे आपको रिजेक्शन भी मिल सकती है, ठीक है। आप ऐसा नहीं है कि हर एक चीज़ की इन्फॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हो, ये पीछे वाला तो है ही है, लेकिन उसके बाद बावजूद भी कुछ ग्राउंड्स हो सकते हैं जिसमें क्या अगर किसी चीज़ का इन्फ्रिंजमेंट ऑफ कॉपीराइट हो रही है वहाँ पे भी आपको नहीं देने की ज़रूरत है इन्फॉर्मेशन, ठीक है, कि आपको इन्फॉर्मेशन सबको ही प्रोवाइड नहीं करनी है, ठीक है। और यहाँ सेक्शन 10 में बताया गया सेवरेबिलिटी। ओके, सेवरेबिलिटी में क्या है, यहाँ पे क्या है, in part of the information exempted from disclosure can be separated, it may be disclosed provided जो पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर है वो क्या इन्फॉर्म करेगा एप्लीकेंट को कि ये जो इन्फॉर्मेशन है ये मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकता हूँ या इसका मैं बस ये छोटा हिस्सा ही आपको बता सकता हूँ, ठीक है। ये पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर है उसको बताना पड़ेगा जो भी सिटीजन उससे एक्सेस कर रहा है इन्फॉर्मेशन। ओके, तो ये जो सेवरेबिलिटी है इसमें है कि कौन सा पार्ट आप डिस्क्लोज कर सकते हो और कौन सा नहीं कर सकते हो, ठीक है। किसी किसी टाइप का यहाँ पे आ सकता है और उसका रीजन भी देना पड़ेगा कि आपने ये डिसीजन क्यों लिया, ये सिटीजन्स को आपको बताना पड़ेगा। ओके, फिर यहाँ पे आ गया third party information. Third party information का मतलब अगर किसी तीसरे बंदे की या तीसरे बंदे की इंफॉर्मेशन आपको देनी है, जिसको जो थोड़ा एक क्या बोलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है, कुछ इंपॉर्टेंट बंदा है, तो आप क्या करोगे उससे भी आप टाइम क्या करोगे, उससे भी आप इंफॉर्मेशन देने से पहले उसकी परमिशन भी लोगे कि क्या आप मुझे परमिट करते हो कि मैं आपकी ये जो इन्फॉर्मेशन है, इतनी इन्फॉर्मेशन मैं जो मेरे से सिटीजन्स मांग रहे हैं वो मैं दे सकूं, ठीक है। उसके लिए क्या है, जो पीआईओ है, ठीक है, पब्लिक इंफॉर्मेशन ऑफिसर, वो 5 दिन देगा। ये क्या करेगा, एक नोटिस देगा किसको, थर्ड पार्टी को, कि आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो मैं डिस्क्लोज करने वाला हूँ, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है या आप चाहते हो मैं डिस्क्लोज करूं या नहीं करूं तो आप मुझे विद इन 5 डेज आप मुझे इन्फॉर्म कर दो, ठीक है, या मुझे आप बता दो। तो उसके बाद वो एक्शंस ले, एक्शन लेगा। तो ये था थर्ड पार्टी इंफॉर्मेशन के बारे में जो बताया गया सेक्शन 11 में। नेक्स्ट जो चैप्टर थर्ड है इसमें बताया गया सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, उसकी कॉन्स्टिट्यूशन क्या होगी, किस कौन कौन से इसमें बॉडीज होंगी इन्वॉल्व होंगी, तो ये इसमें बताया गया और ये भी इंपॉर्टेंट है। ओके, यहाँ पे बताया गया सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, ये सेक्शन 12 की बात कर रहे हैं। इसमें क्या है, central government has to constitute CIC, central information commission को वो क्या करेंगे, कॉन्स्टिट्यूट करेंगे। और उसको क्या, किस तरह से, जो सीआईसी है उसमें कौन कौन होना चाहिए, एक चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन होना, कमिश्नर होना चाहिए और दूसरा उसके साथ सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर होना चाहिए। किस, कितने, नॉट एक्सीडिंग 10, तो 10 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। ये मैंने पीछे आपको बता दिया था वैसे ही इंपॉर्टेंट फीचर्स में, लेकिन यहाँ पे भी आपको पता लग गया कि सेक्शन 12 में ये बोला गया कि सीआईसी में 10 से ज़्यादा इंफॉर्मेशन कमिश्नर नहीं होने चाहिए और एक चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होगा, ठीक है। यहाँ पे फिर उसके बाद ये भी बताया गया है कि जो ये जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है या जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनको अपॉइंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट अपॉइंट करेगा, ओके। और उसके बाद एक रिकमेंडेशन कमेटी होगी, ठीक है, एक रिकमेंडेशन कमेटी होगी जिसके तहत ये आईसी, चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर या इंफॉर्मेशन कमिश्नर सेलेक्ट होंगे। वो जो कमेटी है ना उसको हेड कौन करेगा, उसके चेयरमैन कौन होंगे या उसमें कौन कौन होंगे, एक तो प्राइम मिनिस्टर होंगे जो उनके खुद जो उस कमीशन के चेयरमैन होंगे, दूसरा उसमें लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे इन लोकसभा, लोकसभा में जो भी लीडर होंगे ऑपोजिशन के वो होंगे। तीसरा उसमें क्या है, यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर होंगे to be nominated by prime minister, तो प्राइम मिनिस्टर के द्वारा कोई भी नॉमिनेटेड यूनियन कैबिनेट मिनिस्टर वो भी उस कमीशन में इन्वॉल्व होगा, ठीक है, जिससे वो सिलेक्ट करेंगे और प्रेसिडेंट को रिकमेंड करेंगे कि आप इनको बनाओ, ओके। तो ये सारा था जो एक बॉडी जो कमेटी कॉन्स्टिट्यूट होगी जिसमें ये रिकमेंडेशन देंगे प्रेसिडेंट को, ठीक है। और यहाँ पे आपको बताया गया है क्वालिफिकेशन, ये भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको साथ साथ में बताते जा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे रिमूवल है, सीआईसी या आईसी का रिमूवल आप किस तरह से कर सकते हो, किस ग्राउंड पे, जो ये आईसी या सीआईसी है ये प्रेसिडेंट के द्वारा ही, ठीक है, हमेशा याद रखना ये प्रेसिडेंट के द्वारा ही आ, क्या बोलते हैं इनको रिमूव किया जाएगा। वो भी किस पे, अगर ये किसी ग्राउंड पे प्रूव हो, किस किस ग्राउंड पे, मिसबिहेवियर या और इनकैपेसिटी, वो भी किसके द्वारा, after the Supreme Court on the reference by president to it. जब सुप्रीम कोर्ट उनको बोलते हैं कि ठीक है इनका मिसबिहेवियर प्रूव हो गया या इनकैपेसिटी उनकी प्रूव हो गई है, तो प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, इनको रिमूव कर सकते हैं, ओके। तो ये किसमें दिया गया, सेक्शन 14 में। और इसी तरह का स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन भी होगा, सेम ही है, उसमें भी कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बस आपको ये याद रखना है इसमें जो अपॉइंट किया जाएगा स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन, कमीशन में जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर जो अपॉइंट किया जाएंगे वो अपॉइंट करेगा गवर्नर, ओके। उसे अपॉइंट करने का हक किसको है, गवर्नर को। और उसके बाद ये जो कमेटी है उसको हेड करेंगे चीफ मिनिस्टर, जहाँ पे वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर था यहाँ पे चीफ मिनिस्टर होंगे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन होंगे लेजिस्लेटिव असेंबली के, और एक कैबिनेटर जो चीफ मिनिस्टर क्या करेंगे उनको नॉमिनेट करेंगे। तो यही बॉडी सेम का सेम रहा, ठीक है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है।
तो अब यहाँ पे आते हैं सेक्शन 16 में, ये इसमें अमेंडमेंट हो चुकी है, तो अब मैं आपको अमेंडमेंट के बाद वाला बताता हूँ। पहले क्या था, यहाँ पे बताया गया था पाँच साल या सिक्सटी फाइव ईयर तक, उससे पहले जो भी चीज़ हो सकती है वो कर सकते हो। लेकिन अब ये जो सेक्शन सेक्शन सिक्सटीन है, इसमें क्या है, ये अब अंडर यूनियन गवर्नमेंट या सेंट्रल के कंट्रोल में आ गया कि अब उनके तहत ही ये सारा काम होगा, ठीक है। वो चाहें तो पाँच साल का टेन्योर दें या चार साल का दें या दो साल का दें, या जब वो अपॉइंट कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। और याद रखना, ये जो सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमिश्नर है या चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, वो रीअपॉइंट नहीं हो सकते, okay, not eligible for reappoint. लेकिन जो इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनको चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बना सकते हैं, लेकिन जो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उनको दोबारा चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर नहीं बना सकते, ओके। और यहाँ पे दोबारा यहाँ बताया गया है रिमूवल, इनका भी ये सेम ही है, सारा प्रोसेस सेम है, ओके। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं यहाँ पे पावर्स और फंक्शन क्या है कमीशन की, ठीक है। तो पावर क्या है आपको बताया गया कि वो क्या कर सकते हैं, ये जो कमीशन होगी जो कॉन्स्टिट्यूट की जाएगी उसमें क्या है, ये ड्यूटी बनती है चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन या स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन की to receive and inquire into a complaint from any person. किसी भी पर्सन के द्वारा अगर कंप्लेंट की गई है कि उसको किसी इंफॉर्मेशन को रिफ्यूज़ किया गया, ठीक है, उसने इंफॉर्मेशन मांगी, उसको रिफ्यूज़ किया गया, उसको नहीं मांगा, नहीं दी गई उसको वो इन्फॉर्मेशन, तो वो क्या कर सकता है, अपील कर सकता है या बोल सकता है कि इस चीज़ में इंक्वायर करो। तो ये किसकी ड्यूटी बनती है, सीआईसी की, सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन या स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन की ये ड्यूटी बनती है कि उसके ऊपर कार्रवाई की जाए, ओके। तो ये इस पे पावर्स एंड फंक्शन है कमीशन की। नाइनटीन्थ क्या बोलता है, सेक्शन नाइनटीन हमें बोलता है अपील्स के बारे में बताता है, ठीक है। अपील, अब यहाँ पे अपील क्या बोलना जा रहा है कि अगर किसी भी person, any person who does not receive a decision within specified time, तो जो मैंने बताया तीस दिन के अंदर अगर किसी को नहीं मिला इन्फॉर्मेशन या उसको नहीं बताई गई, तो उसके बाद वो क्या कर सकता है, so he can within thirty days एक अपील दायर कर सकता है टू सीनियर इन रैंक। जो भी इंफॉर्मेशन जिससे मांगी गई उससे जो ऑफिसर सीनियर होगा उसके आगे वो तीस दिन के बाद इंफॉर्मेशन अपनी रख सकते हैं। और जो फर्स्ट अपील के लिए तो थर्टी डेज है, लेकिन जो सेकंड अपील है ना उसके लिए नाइन्टी डेज लगेंगे, ठीक है। तो नब्बे दिन के बाद वो सेकंड अपील भी दायर कर सकते हैं कि अगर फर्स्ट अपील के बाद भी उनको लगा वो सेटिस्फाई नहीं हुए कि जितनी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी इतनी नहीं मिली, तो वो थर्ड अपील, जो सेकंड अपील है वो आफ्टर नाइन्टी डेज कर सकते हैं, ओके। तो ये था अपील्स के बारे में। ट्वेंटी में कुछ पेनल्टीज बताई गई हैं, ये भी कुछ, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या है कि अगर कोई भी ये जो सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर या स्टेट पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर है, उन्होंने किसी भी अनरीजनल अनरीजनेबल चीज़ के तहत या किसी कॉज के कारण उन्होंने इंफॉर्मेशन नहीं दी, या उन्होंने रिफ्यूज़ कर दी, या उन्होंने क्या बोला कि हमारे पास इंफॉर्मेशन है ही नहीं है, या उसको ख़त्म ही कर दिया इन्फॉर्मेशन को कि कोई मांगे ही क्यों, मांगने से पहले उस इन्फॉर्मेशन को ही ख़त्म कर दिया, इस तरह का कोई भी एक्ट होता है और वो इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड कर सकते और वो भी कोई एक रीज़न नहीं दे पा रहे हैं, सॉलिड रीज़न नहीं दे पा रहे हैं, तो उसके बाद पेनल्टीज़ किन पे लगती हैं, चीफ जो सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उन पे पेनल्टीज भी दायर की जाती हैं। और वो पेनल्टी में क्या बोला गया है कि रुपीज़ टू फिफ्टी ईच डे लगेगी, जब तक जो इन्फॉर्मेशन मांगी गई थी सिटीज़न के द्वारा, जब तक उसको वो नहीं मिलती तब तब तक उसको जो, जो सेंट्रल पब्लिक इंफॉर्मेशन कमिश्नर है उसको हर दिन क्या होगा, ढाई सौ रुपये उसको चार्ज किए जाएंगे एज अ पेनल्टी। और ये जो है, ये जो ढाई सौ रुपये है, ये पर दिन करते करते कितने से ज़्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए, मतलब ये जो पेनल्टी है कितने से ज़्यादा एक्सीड नहीं होनी चाहिए, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये पेनल्टी जो पूरी पड़ेगी तो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा नहीं पड़नी चाहिए। ओके, ये बताया गया पेनल्टीज में और सेक्शन ट्वेंटी में ये बताया गया। इसके बाद कुछ मिसलिनियस हैं, मिसलिनियस एक्ट्स हैं, वो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। पढ़ना चाहो तो आपको बेयर एक्ट में आप पढ़ भी सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे सेकंड शेड्यूल है। फर्स्ट में मैं आपको बता दूं ओथ के बारे में बताया गया है कि क्या जो चीफ इन्फॉर्मेशन कमिश्नर है वो क्या ओथ लेगा, वो उसमें डिस्कस किया गया है, उसके अलावा कुछ नहीं। सेकंड में क्या किया गया, जो इंटेलिजेंस एजेंसीज या सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको इस्टेब्लिश किया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा और जो आरटीआई के एम्बिट में नहीं आते हैं, उनके बारे में यहाँ पे बताया गया। क्या क्या, intelligence bureau, research and analysis wing, ठीक है, डायरेक्टर ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस, तो ये आप पढ़ सकते हो। तो ये सारी जो इंपॉर्टेंट जो हमारी सेंट्रल एजेंसीज है ना, वो हमें इस सेकंड शेड्यूल है उसमें बताया गया है कि इनकी इंफॉर्मेशन आपको नहीं दे, नहीं दी जा सकती। ओके, तो ये था हमारा पूरा प्रॉपर जो आ, हमने सेक्शन भी यहाँ पे डिस्कस कर ली, हमने पूरा लॉ भी डिस्कस कर लिया और I hope आपको लास्ट तक पूरी क्लैरिटी मिल गई होगी। ठीक है, थोड़ा वीडियो लंबा हो गया होगा, उसका थोड़ा प्लीज़ उसमें हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आपको ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी है। ठीक है, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप फर्दर TRIPLE S के साथ ज्वाइन कर सकते हो। साथ साथ में मैं आपको बता दूं कि हमारा जो TRIPLE S पे कोर्स भी चल रहा है। ओके, TRIPLE S की ऐप आप डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर पे, वहाँ पे कश्मीर यूनिवर्सिटी में जो जूनियर असिस्टेंट है उसका कोर्स चल रहा है, तो वहाँ पे आप जाके वीडियो लेक्चर्स को, सारी जो टॉपिक्स के रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स होगी वो आप एक्सेस कर सकते हो, पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे और टेस्ट भी वहाँ पे आपको दिए जाएंगे, जिससे आप अपनी जो परफॉर्मेंस है उसको एनालाइज भी कर सकते हो। ठीक है, तो ये सब आपको मिलेगा TRIPLE S की ऐप पे। और यहीं पे मैं अपना जो क्लास है वो ख़त्म करता हूँ। ठीक है, अगर आप मेरे से कांटेक्ट करना चाहते हो या कोई आपकी क्वेरी है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट तो कर सकते हो, लेकिन उसके अलावा ये मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है राहुल बराल और जो टेलीग्राम हैंडल है राहुल बराल, बराल नाइन, ये भी आप यहाँ पे मुझे डीएम कर सकते हो। मुझे टाइम लगेगा तो मैं आपको पक्का आपको जो क्वेरी होगी तो उसका आंसर दे दूंगा। ओके, सो यहाँ पे मैं अपना जो लेक्चर है उसको समाप्त करता हूँ, ख़त्म करता हूँ। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।